नमस्कार दोस्तों zero song teaser release हो चुका है। बबीता बनकर अपने हुस्न का परचम लहराने आ रही हैं कैटरीना कैफ। शाहरुख खान, कैटरीना कैफ और अनुष्का शर्मा की मोस्ट अवेटेड फ़िल्म zero एक का एक और गाना, एक और नया गाना रिलीज़ होने वाला है। लेकिन गाने के रिलीज़ से पहले किंग खान ने इसकी झलक अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की है। गाने में कैटरीना कैफ का हॉट अवतार नज़र आने वाला है, यानी कि बहुत ही अच्छे अंदाज में हॉट अवतार में कैटरीना कैफ नज़र आने वाली है। टीजर में कैटरीना कैफ और शाहरुख खान दिखाई दे रहे हैं। गाने के टीजर को शेयर करते हुए शाहरुख खान ने लिखा कि पूरे देश में चक्का जाम लग जाएगा जब बबीता कुमारी का हुस्न परचम लहराएगा। इस साल के सबसे सिजलिंग गाने के लिए तैयार रहें। 12 दिसंबर को रिलीज़ हो रहा है ये गाना। इस गाने के बोल हैं husn parcham. इसमें संगीत अजय अतुल ने दिया है और इसके बोल इरशाद कामिल ने लिखे हैं। गाने का टीजर ऐसा है कि फैंस को इसका बेसब्री से इंतज़ार होना लाजमी है। Zero के ट्रेलर को दर्शकों द्वारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पांस मिला है, बहुत ही ज़्यादा प्यार मिला है। पिछले महीने रिलीज़ हुए ट्रेलर को यूट्यूब पर अब तक 10 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने देखा जा चुका है। हाल ही में फ़िल्म के दो गाने रिलीज़ हुए हैं, जिसमें पहला गाना है मेरे नाम तू, जिसमें शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा के साथ नज़र आने वाले हैं। पिछले हफ़्ते सलमान खान और शाहरुख खान पर फिल्माए गए गाने इश्कबाजी को भी रिलीज़ कर दिया गया था, जिसे अब तक करीब तीन करोड़ लोग देख चुके हैं। आनंद एल रॉय के निर्देशन में बनी इस फ़िल्म में शाहरुख खान एक बौने लड़की के किरदार में नज़र आने वाले हैं। Zero क्रिसमस के मौके पर यानी कि 21 तारीख को 21 दिसंबर को सिनेमाज में रिलीज़ होने जा रही है। जैसे कि आप जानते हैं कि शाहरुख खान की हर एक फ़िल्म बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होती है, बहुत ही एक अच्छी स्क्रिप्ट का चयन करते हैं शाहरुख खान और बहुत ही अच्छे तरीके से अभिनय करते हैं बड़े पर्दे पर। और उनकी बहुत सारी फ़िल्म ऐसी है जिसको कभी भी आप कितनी बार भी देख सकते हैं, जैसे कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे और बहुत सारी ऐसी फ़िल्म है जिसमें कि उन्होंने दर्शकों का बहुत ज़्यादा प्यार बटोरा है और बहुत सारी तारीफें बटोरी हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि इस फ़िल्म में अनुष्का शर्मा और कैटरीना कैफ का भी जो तड़का है वो लगने वाला है शाहरुख खान के साथ और ये तिगड़ी बॉक्स ऑफ़िस पर क्या धमाल मचाएगी और क्या कमाल दिखाएगी, ये तो 21 दिसंबर को ही पता चलेगा। जैसे कि आप जानते हैं 21 दिसंबर को दो तीन फ़िल्म ऐसी रिलीज़ होने वाली है जो कि कड़ी टक्कर देंगी Zero को। यानी कि एक फ़िल्म है केजीएफ जो कि यश की है, जो कि साउथ के एक सुपरस्टार है जिनको लोग बहुत ही ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, जो कि यूथ यानी कि जो यंगस्टर्स हैं उनको यंगस्टर्स तो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, चाहे उनके लुक्स की बात करें या फिर उनके बॉडी की बात करें या फिर किसी और चीज़ की, मतलब कि उनका जो अभिनय होता है या फिर उनका जो डांस होता है, हर एक तरीके से दर्शक उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं और उनकी हर एक आने वाली फिल्म का बेसब्री से इंतजार करते हैं। और दूसरी फिल्म की बात करूं तो वो है मारी टू, यानी कि एक और फिल्म है जो रिलीज होने वाली है 21 तारीख को, यानी कि 21 दिसंबर को जो तीन चार फिल्में रिलीज होने वाली हैं उनके बीच में बहुत ही बड़ा मुकाबला होने वाला है। यानी कि अगर मैं बात करूं शाहरुख खान की तो ये बॉलीवुड के किंग खान हैं और बहुत सारे इनके फैंस हैं जो कि इनकी फिल्म का इंतजार कर रहे हैं। तो देखते हैं बॉक्स ऑफिस पर शाहरुख खान की ये फिल्म कितना अच्छा बिजनेस कर पाती है, क्या धमाल मचाती है और इसकी क्या स्क्रिप्ट होती है या फिर डायरेक्शन कैसा होता है। क्योंकि हम आनंद एल रॉय की बात करें तो उनके डायरेक्शन में बनी हर एक फिल्म में बहुत ही अच्छी कहानी होती है, उनका डायरेक्शन काफी अच्छा होता है। जैसे कि आपने उनकी फिल्म देखी होगी तनु वेड्स मन्नू, तनु वेड्स मन्नू रिटर्न्स और बहुत सारी फिल्म ऐसी है जिसको जनता ने बहुत ज्यादा प्यार दिया है। तो देखेंगे Zero फिल्म में क्या नया किरदार लेकर आ रहे हैं शाहरुख खान और किस नई कहानी पर काम कर रही है ये तिगड़ी। तो हम जल्दी लौटेंगे एंटरटेनमेंट से जुड़ी या फिर बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को भी जरूर डाउनलोड करें और आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं।